नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका News Store24 में। तो आज हम बात करने वाले हैं कोरोना के बारे में। इन दो ब्लड ग्रुप वालों के लिए कोरोना ज़्यादा खतरनाक, नॉनवेजिटेरियन भी रहे सावधान। तो दोस्तों, इसके बारे में पूरी जानकारी लेने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और क्लिक करें बेल आइकन पर। तो आइए शुरू करते हैं। Coronavirus की बेकाबू लहर से पूरे देश में दहशत का माहौल है। इस बीच काउंसिल ऑफ साइंटिफिक एंड इंटस्ट्रियल रिसर्च ने एक रिसर्च पेपर प्रकाशित किया है, जो संकेत दे रहा है कि AB और B ब्लड ग्रुप वालों को कोविड-19 से ज्यादा संभल कर रहने की जरूरत है। इसमें दावा किया गया है कि बाकी bloodgroups की तुलना में AB और B ब्लड ग्रुप के लोगों को कोरोना ज्यादा प्रभावित कर सकता है। रिसर्च पेपर में यह भी कहा गया है कि O ब्लड ग्रुप के लोगों पर इस बीमारी का सबसे कम असर हुआ है। इस ब्लड ग्रुप के ज्यादातर मरीज या तो एसिम्टोमेटिक हैं या फिर उनमें बेहद हल्के लक्षण दिखाई दिए हैं। यह रिपोर्ट CSIR द्वारा देश भर में जुटाए सारे पॉजिटिव सर्वे पर आधारित है। CSIR की यह रिपोर्ट दर्शाती है कि शाकाहारी लोगों की तुलना में मांस खाने वाले लोगों में कोविड-19 के खतरे की संभावना ज्यादा है। यह दावा देश भर के करीब दस हजार लोगों के सैंपल साइज पर आधारित है, जिसका विश्लेषण एक सौ चालीस डॉक्टर की एक टीम ने किया है। इसमें पाया गया है कि मांस खाने वाले कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या वेजिटेरियन लोगों से ज्यादा है और वेजिटेरियन डाइट में हाई फाइबर ही इस सबसे बड़े अंतर की वजह है। फाइबर युक्त डाइट एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है, जो न सिर्फ इन्फेक्शन के बाद गंभीर हालत होने से बचा सकती है, बल्कि इन्फेक्शन को शरीर पर हमला करने से भी रोक सकती है। सर्वे में यह भी बताया गया है कि कोरोना संक्रमण के सर्वाधिक मामले AB ब्लड ग्रुप से सामने आए हैं, जबकि B ब्लड ग्रुप में कोरोना संक्रमण की संभावना इससे थोड़ी कम है। वहीं O ब्लड ग्रुप के लोगों में सबसे कम सीरो पॉजिटिविटी देखी गई है। आगरा के जाने माने पैथोलॉजिस्ट डॉक्टर अशोक शर्मा ने इंडिया टुडे से बातचीत में बताया कि ये सब कुछ किसी इंसान के जेनेटिक स्ट्रक्चर पर निर्भर करता है। एक उदाहरण देते हुए उन्होंने कहा, थैलेसीमिया के लोग मलेरिया से बहुत कम प्रभावित होते हैं। ऐसे कई मामलों में देखा गया है कि घर के किसी एक सदस्य को छोड़कर बाकी सभी लोगों को कोरोना हो गया है। ऐसा जेनेटिक स्ट्रक्चर की वजह से ही होता है। डॉक्टर शर्मा ने कहा, ऐसी भी संभावना है कि इस वायरस के खिलाफ O ब्लड ग्रुप के लोगों का इम्यून सिस्टम AB और B ब्लड ग्रुप के लोगों की तुलना में ज्यादा अच्छे से रिस्पॉन्स करता हो। हालांकि इस पर अभी और शोध किए जाने हैं। हालांकि इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि O ब्लड ग्रुप के लोग कोविड के रोकथाम के लिए सभी प्रोटोकॉल्स का पालन करना बंद कर दें। उन्होंने बताया कि O ब्लड ग्रुप के लोग भी वायरस से पूरी तरह सुरक्षित नहीं होते हैं और उन्हें भी जटिल लक्षण विकसित हो रहे हैं। CSIR के इस सर्वे पर सीनियर फिजिशियन डॉक्टर एस के कालरा ने कहा, ये केवल सर्वेक्षण का एक नमूना है, कोई साइंटिफिक रिसर्च पेपर नहीं है जिसका रिव्यू हुआ है। वैज्ञानिक समझ के बिना विभिन्न ब्लड ग्रुप के लोगों में संक्रमण की दर कैसे तय की जा सकती है? O ब्लड ग्रुप के लोगों में संक्रमण से लड़ने के लिए बेहतर इम्यूनिटी होती है, ये कहना फिलहाल जल्दबाजी होगी। उन्होंने कहा कि एक लार्ज स्केल पर किए गए सर्वे में अलग तस्वीर बनकर सामने आ सकती है। बता दें कि कोरोना की दूसरी लहर ने दिल्ली से महाराष्ट्र तक लोगों को हिला दिया है। शमशान घाट में अंतिम संस्कार के लिए लंबी कतारें देखी जा रही, पवित्र गंगा नदी में लाशें बहती देखी जा रही, संक्रमित लोगों के शवों को दाह संस्कार की बजाय नदियों में बहाया जा रहा है। बिहार में इस तरह के मामले लगातार देखे जा रहे हैं। हालांकि इस बीच अच्छी खबर ये है कि कोविड मरीजों का रिकवरी रेट एक बार फिर बढ़ गया है। बीते चौबीस घंटे में ही देश में करीब तीन पॉइंट लाख से ज़्यादा लोग कोरोना को मात देकर ठीक हुए हैं। इतना ही नहीं, एक्टिव केस में भी कटौती हुई है। बीते 24 घंटे में एक्टिव केसों की संख्या पच्चीस हजार तक कम हुई है, जो कि राहत की बात है। सोमवार को भारत में Coronavirus के कुल तीन लाख उनतीस हजार तीन सौ नवासी नए केस दर्ज किए गए हैं। हाल ही में आ रहे कोरोना के मामलों के मुताबिक ये आंकड़ा कुछ हद तक कंट्रोल में है। राजधानी में भी बीते दिन में बारह हजार के करीब नए केस दर्ज किए गए हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो और भविष्य में ऐसी जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।